Gautamonlinestudy YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज आपकी लाइव क्लास नहीं है, प्रीमियर क्लास है, जिसमें हम आपके कमेंट बोल के नहीं बता सकते हैं, पर आपके कमेंट सभी देखे जाएंगे, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपको हम बता दें कि आप सभी को शेयर करना है वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ सके और आप सभी के सामने आंसर कर सकें जितने क्वेश्चंस आपको स्क्रीन में शो हो, ठीक है। सिक्सटी क्वेश्चंस हम करने वाले हैं, स्पीड के साथ फास्ट प्रैक्टिस करेंगे आपके science के मिक्स क्वेश्चन के, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। शुरुआत करते समय हम आपको जानकारी जो देते हैं MPPariksha SafaltaKiApp के बारे में, जहां आपके लिए सभी सब्जेक्ट की टेस्ट सीरीज उपलब्ध है, तो आप टेस्ट सीरीज परचेस कर सकते हैं और फास्ट प्रैक्टिस खुद से भी टेस्ट सीरीज ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व कर सकते हैं अच्छे क्वेश्चंस की। तो इसके लिए आपको कूपन कोड यूज़ करना है GAUFGOV40, जिसमें आपको फोर्टी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। साथ ही M P S I, M P constable, R B, R R B junior engineer के भी, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चंस की, और ज़्यादा समय न देते हुए आप सभी आंसर भी करते रहिए, सभी के आंसर देखे जा रहे हैं और हम आपको आंसर थोड़ा सा समय देंगे बताने के लिए, ठीक है। बल गुणनफल है, किसके गुणनफल है आपका बल? फोर्टी वन, फोर्टी वन का आपके राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, द्रव्यमान और त्वरण के, ठीक है। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी वन का। ये हमारे फिजिक्स के क्वेश्चन है, twenty physics, twenty chemistry, twenty bio, ठीक है। सिक्सटी क्वेश्चंस करेंगे। फोर्टी वन का आपके ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका फोर्टी टू, बहुत अच्छे आप सभी के आंसर आ रहे हैं, ठीक है। देखिए फोर्टी टू, ऊर्जा संरक्षण का आशय है कि, ऊर्जा संरक्षण से क्या आशय है आपके फोर्टी टू? देखिए ऊर्जा संरक्षण से जो आपका आशय है, ऊर्जा का ना तो सृजन हो सकता है और ना ही विनाश हो सकता है, ठीक है। तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी टू का। नेक्स्ट है आपका फोर्टी थ्री, एक ट्रेन जैसे ही चलना आरंभ करती है उसमें बैठे हुए यात्री का सिर पीछे की ओर झुक जाता है, इसका कारण क्या है? स्थिरता का जड़त्व या गति का जड़त्व या जड़त्व आघूर्ण या द्रव्यमान का संरक्षण, क्या कारण है इसका? तो देखिए एक ट्रेन जैसे ही चलना आरंभ करती है, आप खुद भी प्रैक्टिकली कर सकते हैं, जैसे ही चलना आरंभ करती है उसमें बैठे हुए यात्री का सिर पीछे की ओर झुक जाता है, इसका कारण क्या है? गति का जड़त्व, गति का जड़त्व इसका कारण है। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी थ्री का। आप सभी शेयर जरूर करें अगर क्वेश्चंस आपको इंपॉर्टेंट लगे हमारी क्लास की। और ये हमारा पार्ट थर्ड है, पार्ट फर्स्ट एंड सेकंड जरूर देखिए आप। सिक्सटी क्वेश्चंस को हम लेके चल रहे हैं science के, ठीक है। फोर्टी फोर क्वेश्चन क्या है? सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है, क्यों? ऐसा क्यों होता है कि सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है? फोर्टी फोर, देखिए सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है क्योंकि, क्योंकि बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है, ठीक है। बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है, इसलिए सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है, ठीक है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन फोर्टी फोर का ऑप्शन डी, ठीक है, राइट आंसर। आप सभी बहुत अच्छे, आप सभी आंसर कर भी रहे हैं, ठीक है, सभी के आंसर देखे जा रहे हैं।
और आप सभी शेयर जरूर करें अगर आपको क्लास अच्छी लगे तो, ठीक है। क्वेश्चन 44 है, एक व्यक्ति कार में जो विराम बैठा है, सड़क से कार के चार पहियों में से प्रत्येक पर प्रतिक्रिया आर है। जब कार सीधी समतल सड़क पर चलेगी तो जो अग्र पहियों में प्रत्येक पर प्रतिक्रिया में क्या परिवर्तन आएगा? यह आर से अधिक होगा, यह आर से कम होगा, यह आर के बराबर होगा, यह सड़क के पदार्थ पर निर्भर करेगा। तो क्या हो जाएगा आपके 45 के आंसर? आप सभी आंसर कर लीजिए, ठीक है। 45 के आंसर क्या हो जाएगा? 45 का जो आपके आंसर होगा ऑप्शन बी, यह आर से कम होगा, ठीक है। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा 45 का। और जितने लोग नए जुड़े चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि ऐसी क्लासेस आपके लिए डेली हम प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तेल से अंशतः भरा हुआ तेल का एक टैंकर समतल सड़क पर आगे की ओर एक समान त्वरण से जा रहा है, तो तेल का मुक्त पृष्ठ क्या होगा? क्षैतिज पर बना रहेगा, या क्षैतिज से इस प्रकार अनत होगा कि पिछले सिरे पर कम गहराई होगी, या क्षैतिज से इस प्रकार अनत होगा कि पिछले सिरे पर अधिक गहराई होगी, या परवलयी वक्र का आकार होगा। तो क्या होगा जब तेल से अंशतः भरा हुआ तेल का एक टैंकर समतल सड़क पर आगे की ओर एक समान त्वरण से जा रहा है तो? तो देखिए तेल का जो आपके मुक्त पृष्ठ वो आपके परवलयी वक्र का आकार लेगा, ठीक है, परवलयी वक्र का आकार लेगा। तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा 46 का ऑप्शन डी, ठीक है। नेक्स्ट है आपका अच्छा क्वेश्चन है, त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र कौन सा है, आपको ये बताना है। त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र, तो त्वरण ज्ञात करने का जो आपका सही सूत्र हो जाएगा इसमें से आपका ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है, A equal V minus U upon T, ठीक है। तो ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा। बहुत अच्छे आप सभी आंसर कर रहे हैं, इसी तरह से तैयारी में लगे रहिए, ठीक है, सफलता जरूर मिलेगी। 47 का ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है 48, बस आप सभी को शेयर करना है वीडियो को अगर क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट लगे तो, ठीक है, और कुछ नहीं चाहिए आप सभी से, हमें सिर्फ शेयर चाहिए। तो निम्नलिखित में से किसने न्यूटन से पूर्व ही बता दिया था कि सभी वस्तुएँ पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षित होती हैं? तो किसने बताया था आपके? न्यूटन से पहले ही बता दिया कि सभी वस्तुएँ पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षित होती हैं। 48, तो 48 का जो आपके राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है, ब्रह्मगुप्त। ब्रह्मगुप्त गुप्त ने आपके न्यूटन से पूर्व ही बता दिया था कि सभी वस्तुएँ पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षण, गुरुत्वाकर्षित होती हैं, ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा 48 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस का कलेक्शन है, ठीक है, तो आप सभी ज़रूर अच्छे से देखें, ठीक है, ध्यान से देखें, और अगर एक बार में आपको क्लियर ना हो तो दोबारा आप ज़रूर देख लें, ठीक है। तो गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत किसने दिया? 49, Charles Newton, Charles Babbage, Isaac Newton या जॉन एडम्स।
तो देखिए गुरुत्वाकर्षण का जो आपके सिद्धांत दिया था वह दिया था आपके आइजैक न्यूटन ने, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। 49 का ऑप्शन सी। नेक्स्ट है आपका 50, क्वेश्चन 50 क्या है? गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया? किसने किया आपके गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन? न्यूटन, गैलीलियो, कॉपरनिकस या आइंस्टाइन? देखिए आप सभी बिल्कुल आप सभी लाइव चैट में आंसर करते रहिए और जितने लोग जुड़ चुके हैं स्टार्टिंग से जुड़ जाते हैं तो आप सभी एक बार शेयर कर दिया करिए अपने सभी फ्रेंड्स को स्टडी ग्रुप में, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग आप सभी के सामने आंसर करने के लिए उपस्थित हो सकें, ठीक है। क्योंकि अभी सभी को जानकारी नहीं हो पाती इस बारे में कि science की क्लास कहाँ चल रही है, ठीक है। क्वेश्चन 50 का जो आपकी राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा Newton, option A right answer हो जाएगा 50 का। नेक्स्ट है आपका 51, अंतरिक्ष यात्री निर्वात में सीधे खड़े नहीं रह सकते हैं क्यों? क्योंकि क्योंकि गुरुत्व नहीं होता है, वायुमंडल में श्यानता बल बहुत तीव्र होता है, या सौर वायु ऊपर की ओर बल लगाती है, वायुमंडलीय दबाव बहुत कम होता है। क्या होता है? अंतरिक्ष यात्री निर्वात में सीधे खड़े नहीं रह सकते हैं क्योंकि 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 आपके गुरुत्व नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि गुरुत्व नहीं होता है इसलिए अंतरिक्ष यात्री जो होते हैं आपके निर्वात में सीधे खड़े नहीं रह सकते हैं। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा 51 का। नेक्स्ट है 52, अंतरिक्ष यान जो चक्कर लगा रहा है से एक सेब छोड़ा जाता है तो वह पृथ्वी की ओर गिरेगा या कम गति से गतिमान होगा, या अंतरिक्ष यान के साथ साथ उसी गति से गतिमान होगा, या अधिक गति से गतिमान होगा। क्या होगा यदि अंतरिक्ष यान जो चक्कर लगा रहा है से एक सेब छोड़ा जाता है तो? तो आपके वह अंतरिक्ष यान के साथ साथ उसी गति से गतिमान होगा, ठीक है, अंतरिक्ष यान के साथ साथ उसी गति से गतिमान होगा। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा 52 का। बहुत अच्छे आप सभी आंसर कर रहे हैं 52 का आपके राइट ऑप्शन जो है ऑप्शन सी है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 53, 53 क्या है? पीसा, पीसा की झुकी हुई मीनार गिर नहीं जाती है क्योंकि क्योंकि वह शीर्ष भाग में पतली हो गई है, वह खड़े तल क्षेत्रफल को आच्छादित करती है, इसका गुरुत्वाकर्षण केंद्र निम्नतम, निम्नतम स्थिति में रहता है, या गुरुत्व केंद्र से जाने वाली ऊर्ध्वाधर लाइन तल के अंदर रहती है। क्या होता है जब पीसा की झुकी हुई मीनार गिर नहीं जाती है तो? तो आपके क्या होता है इसमें, क्योंकि गुरुत्व केंद्र से जाने वाली जो ऊर्ध्वाधर लाइन होती है आपकी रेखा होती है तल के अंदर रहती है, ठीक है। तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा इसका 53 का। नेक्स्ट है 54, यदि पृथ्वी और सूर्य की दूरी जो है उसके स्थान पर दोगुनी होती तो सूर्य द्वारा पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण बल जो पड़ता वह क्या होता? अब जितना है उसका दोगुना होता, या अब जितना है उसका चार गुना, या अब जितना है उसका चौथा भाग, या अब जितना है उसका आधा भाग। क्या हो जाएगा आपके 54?
तो देखिए, यदि पृथ्वी और सूर्य की दूरी जो है उसके स्थान पर दोगुनी होती तो सूर्य द्वारा जो पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण बल जो पड़ता वह आपके अब जितना है उसका चौथा भाग होता है, ठीक है। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, 54 का ऑप्शन सी। नेक्स्ट है आपका 55, क्या है? जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार होता है, क्या होता है उसका भार? शून्य होता है या परिवर्तित रहता है या परिवर्तनशील रहता है या सभी गलत हैं? क्या हो जाएगा आपके? जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार। 55 का आंसर करें आप सभी, और अगर क्लास अच्छी लगे तो शेयर करें आप सभी, जितने लोग देख रहे हैं सभी से ये रिक्वेस्ट है कि आप सभी शेयर करें वीडियो को, ठीक है, अगर आपको क्लास अच्छी लगे तो, ठीक है। 55, 55 का जो आपके राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, अपरिवर्तित, उसका भार जो होगा अपरिवर्तित रहेगा, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा 55 का। नेक्स्ट है 56, क्या है क्वेश्चन 56, लकड़ी, लोहे व मोम के समान आकार के टुकड़ों को समान ऊंचाई से पृथ्वी पर गिराया जाता है तो कौन सा टुकड़ा सर्वप्रथम पृथ्वी की सतह पर पहुंचेगा? कौन सा टुकड़ा, लकड़ी या मोम या लोहा या सभी साथ साथ पहुंचेंगे? जब लकड़ी, लोहे और मोम तीन हमने लिया, समान आकार के टुकड़े लिए, समान ऊंचाई से पृथ्वी पर गिराते हैं तो कौन सा टुकड़ा सर्वप्रथम पृथ्वी की सतह पर पहुंचेगा? ठीक है, आपको ये बताना है। तो करिए आंसर आप सभी, लाइव चैट में आंसर करना है आप सभी को। सभी साथ साथ पहुंचेंगे, बिल्कुल राइट है आप सभी का ऑप्शन डी, सभी साथ साथ पहुंचेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है 57, हवा में लोहे और लकड़ी की समान भार की गेंद को समान ऊंचाई से गिराने पर क्या होगा? पृथ्वी पर दोनों एक समय गिरेंगी या एक पहले एक बाद में, या लकड़ी की गेंद बाद में गिरेगी या कुछ अंतराल में गिरेगी? क्या होगा आपके? जब हवा में लोहे और लकड़ी की समान भार की गेंद को समान ऊंचाई से गिराते हैं तो लकड़ी की गेंद जो है आपके ऑप्शन सी, लकड़ी की गेंद जो है आपके बाद में गिरेगी, ठीक है। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा 57 का। नेक्स्ट है आपका 58, किसी पिंड का भार पृथ्वी तल पर सब जगह समान होता है या ध्रुवों पर सर्वाधिक होता है या विषुवत रेखा पर अधिक होता है या मैदानों की अपेक्षा पहाड़ों पर अधिक होता है? क्या होता है किसी पिंड का भार? किसी पिंड का जो भार होता है आपके ध्रुवों पर सर्वाधिक होता है, ध्रुवों पर सर्वाधिक होता है, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। 58 का ऑप्शन बी ध्रुवों पर सर्वाधिक होता है। नेक्स्ट है आपका 59, भारहीनता होती है। क्या होती है भारहीनता? गुरुत्वाकर्षण की शून्य स्थिति, जब गुरुत्वाकर्षण घटता है या निर्वात की स्थिति में या उपयुक्त में से कोई नहीं। 59 और लास्ट क्वेश्चन आपका इसके बाद है फिजिक्स का, ठीक है। 59 जो आपके भारहीनता होती है, गुरुत्वाकर्षण की शून्य स्थिति, गुरुत्वाकर्षण की शून्य स्थिति भारहीनता होती है, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा 59 का। और ये आपका लास्ट क्वेश्चन है आपका फिजिक्स का, ठीक है। इसके बाद हम केमिस्ट्री स्टार्ट करेंगे।
यदि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अचानक लुप्त हो जाता है तो निम्न में से कौन सा परिणाम सही होगा आपके? वस्तु का भार शून्य हो जाएगा परंतु द्रव्यमान वही रहेगा, वस्तु का द्रव्यमान शून्य हो जाएगा परंतु भार वही रहेगा, ठीक है। या वस्तु का भार तथा द्रव्यमान दोनों शून्य हो जाएंगे, या वस्तु का द्रव्यमान बढ़ जाएगा। क्या हो जाएगा? यदि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अचानक लुप्त हो जाता है तो आपका वस्तु का जो भार होता है वो शून्य हो जाएगा परंतु जो द्रव्यमान वही रहेगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन सिक्सटी का। तो चलिए अब हम केमिस्ट्री स्टार्ट करते हैं आपके 41 क्वेश्चन से, और आप सभी लाइव चैट में बिल्कुल आंसर करते रहिए। आप सभी का नाम नहीं लिया जा सकता क्लास में, पर आप सभी का लाइव चैट में बिल्कुल रिप्लाई किया जाएगा, ठीक है, कौन कितना सही आंसर कर रहा है। और आप सभी शेयर करते रहिए, बहुत ही अच्छी क्लास होने वाली है आज की, तो आप सभी अपने फ्रेंड्स को ज़रूर बुलाइए इस क्लास में। 41 माणिक्य, माणिक्य और नीलम रासायनिक रूप से कैसे जाने जाते हैं? Silicon dioxide, aluminium oxide, lead tetroxide, lead tetroxide sorry, या बोरान नाइट्राइड। क्या हो जाएगा आपके इसका आंसर 41 का? तो देखिए माणिक्य और जो आपका नीलम रासायनिक रूप से कैसे जाने जाते हैं आपके? एल्युमिनियम ऑक्साइड, एल्युमिनियम ऑक्साइड, ठीक है। 41 का आपके ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका 42, क्या है 42 क्वेश्चन कि आजकल सड़क की रोशनी में पीले लैंप बहुतायत में प्रयुक्त हो रहे हैं, इन लैंपों में निम्न में से किसका उपयोग करते हैं? सोडियम, नियान या हाइड्रोजन या नाइट्रोजन, किसका उपयोग करते हैं आपके इन लैंपों में जो आप आजकल सड़क की रोशनी में पीले लैंप लगाए जाते हैं बहुतायत मात्रा में आपके प्रयुक्त हो रहे हैं। इस लैंपों में जो इन लैंपों में आपके उपयोग किया जाता है, यूज़ किया जाता है, वह सोडियम का किया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा 42 का, और आप सभी बिल्कुल सही कर रहे हैं, ठीक है, 42 का ऑप्शन ए। नेक्स्ट है 43, सोडियम वाष्प लैंप प्रायः सड़क प्रकाश के लिए प्रयुक्त होते हैं क्योंकि, क्यों प्रयुक्त होते हैं आपके जो सोडियम वाष्प लैंप होते हैं सड़क प्रकाश के लिए? ये सस्ते होते हैं या इनका प्रकाश एक वर्णी और पानी की बूंदों से गुजरने पर विभक्त नहीं होता, ठीक है, बंटता नहीं है, या ये आंखों के लिए शीतल हैं या ये चमकदार रोशनी देते हैं। क्या होता है आपके? देखिए सोडियम वाष्प लैंप जो होता है प्रायः सड़क प्रकाश के लिए प्रयुक्त होते हैं क्योंकि इनका प्रकाश जो होता है एक वर्णी होता है और पानी की बूंदों से गुजरने पर विभक्त नहीं होता है, ठीक है, इनका जो प्रकाश होता है बंटता नहीं है। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा 43 का ऑप्शन बी। नेक्स्ट है आपका 44, प्रतिदीप्त नली में सर्वाधिक सामान्यतः प्रयोग होने वाली वस्तु है कौन सी है आपके प्रतिदीप्त नली में सर्वाधिक सामान्यतः प्रयोग होने वाली वस्तु? 44 44 आप सभी बिल्कुल आंसर करते रहिए, किसी को पीछे नहीं होना है। आप सभी जितने लोग देख रहे हैं बिल्कुल आंसर करना है आप सभी को, ठीक है। सभी के आंसर देखे जा रहे हैं, किसकी कितनी तैयारी चल रही है आपके, ठीक है। तो 44 का जो आपके राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑप्शन सी पारावाष्प तथा आर्गन, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 45, अच्छा क्वेश्चन है, पूछा भी गया है कई बार, ठीक है। शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? 22, 24, 28, 20 कितने का होता है आपके शुद्ध सोना? देखिए शुद्ध सोना जो आपका होता है कितने कैरेट का होता है? 24 कैरेट का होता है, ठीक है। 24 कैरेट का, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। और इसका तो आप सभी कभी गलत कर ही नहीं सकते हैं, ठीक है। 45 का अति मुलायम जो आपका 46 क्वेश्चन है, अति मुलायम खनिज टॉल्क सोप स्टोन मुख्यतः है, कौन सा है आपके अति मुलायम खनिज? Talc, soap stone, मैग्नी मैग्नीज सिलिकेट, सोडियम सिलिकेट या सोडियम फास्फेट या मैग्नीशियम सिलिकेट। तो देखिए इसका जो आपके राइट आंसर होगा, और आप सभी ने, कुछ लोगों ने सही भी किया है, option D magnesium silicate. Next है आपका 47, ये क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, किस जितने भी आपके एग्जाम होते हैं किसी ना किसी एग्जाम में ये क्वेश्चंस आपको ज़रूर देखने को मिलते हैं। यहाँ कि आपके एसएससी का एग्ज़ाम हो गया, एसएससी के एग्ज़ाम में भी ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अन्य एग्ज़ाम में भी पूछे जाते हैं, पर ये क्वेश्चन पूछे ज़रूर जाते हैं कि एग्ज़ाम में, ठीक है। चूना पत्थर का रासायनिक नाम है, क्या है आपके चूना पत्थर का रासायनिक नाम? इस क्वेश्चन के लिए भी आपको ज़्यादा समय देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप सभी को एकदम से रटा होगा ये। चूना पत्थर का जो आपके रासायनिक नाम होता है कैल्शियम कार्बोनेट होता है, तो ऑप्शन ए, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा 47 का, ऑप्शन ए, ठीक है। नेक्स्ट है आपका plaster of Paris. Plaster of Paris रासायनिक रूप से है किसका? Calcium sulphate, calcium carbonate, calcium oxide, calcium oxalate. तो प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है आपका रासायनिक रूप से है कैल्शियम सल्फेट, कैल्शियम सल्फेट आप इसका आंसर करेंगे सही, ठीक है, कैल्शियम सल्फेट। फिर देखिए नेक्स्ट है आपका 49, एक ही से आपके कितने क्वेश्चंस क्रिएट हो सकते हैं उस तरह के क्वेश्चंस हम आपके लिए लेके आए हैं, जैसे कि प्लास्टर ऑफ पेरिस रासायनिक रूप से है, ठीक है, कैल्शियम सल्फेट से। अब हम आपके लिए लाए हैं 49, इसका आंसर करें आप सभी। प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र क्या है? फार्मूला, फार्मूला भी जरूर क्वेश्चन आपसे बनेंगे केमिस्ट्री के। प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र क्या है? 49, 49 बिल्कुल प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो आपके फार्मूला है option B C S O four dot One by two H two O, ठीक है, हाफ एच टू ओ, ठीक है। तो आपका ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा 49 का, ठीक है, ऑप्शन बी बिल्कुल आप सभी सही कर रहे हैं, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका 50, डॉक्टर, कलाकार एवं मूर्तिकार कैल्शियम सल्फेट का उपयोग करते हैं जिसका लोकप्रिय नाम है। क्या है लोकप्रिय नाम? जो आपके डॉक्टर हो गए, कलाकार हो गए, मूर्तिकार हो गए, कैल्शियम सल्फेट का जो उपयोग करते हैं। क्वेश्चन 50 क्या हो जाएगा इसका आंसर? बिल्कुल आप सभी सही कर रहे हैं, option D, option D plaster of Paris, option D right answer हो जाएगा इसका, ठीक है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है 51, और इसका उपयोग जो हमने ये क्वेश्चन किया है प्लास्टर ऑफ पेरिस, इसका उपयोग कहाँ करते हैं ये आप सभी को कमेंट में बताना है, ठीक है। इसका उपयोग जो डॉक्टर, कलाकार या मूर्तिकार करते हैं कैल्शियम सल्फेट का उपयोग करके, जिसका लोकप्रिय नाम प्लास्टर ऑफ पेरिस है, आपके लिए क्वेश्चन से आप सभी कमेंट में जरूर बताएँ कहाँ उपयोग करते हैं इसका, ठीक है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो करते हैं, ठीक है, आप सभी कमेंट में बताएँ, आपके लिए क्वेश्चन है, ठीक है। 51 मोनोजाइट किसका अयस्क है? जर्कोनियम, थोरियम, टाइटेनियम या लौह? तो मोनोजाइट जो आपका अयस्क है 51, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, 51 का ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, थोरियम। थोरियम किसका अयस्क है? थोरियम का, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा 51 का, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 52, माइका है। क्या है माइका? उष्मा का चालक तथा विद्युत का कुचालक, उष्मा तथा विद्युत दोनों का कुचालक, या उष्मा तथा विद्युत दोनों का चालक, या उष्मा का कुचालक तथा विद्युत का चालक। क्या हो जाएगा आपके माइका क्या है? 52 देखिए माइका जो है आपका, माइका उष्मा एवं विद्युत दोनों का कुचालक है, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा, ठीक है, 52 का ऑप्शन बी। और आप सभी सही भी कर रहे हैं, बिल्कुल सही, बहुत अच्छे। आप सभी वीडियो को शेयर जरूर करें, इतनी क्लासेस देखने के बाद आपको क्लास अगर अच्छी लगी है तो ज़रूर बताएँ और शेयर करें आप सभी, ठीक है। शेयर बस करना है आप सभी को और कुछ नहीं, ठीक है, शेयर करें ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपको क्लास अच्छी लगे। 53 है, निम्न में से किस उद्योग में अभ्रक कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है? किस उद्योग में? देखिए जो आपका वैद्युत, वैद्युत के उपयोग में, ठीक है, 53 वैद्युत के उपयोग में आपके अभ्रक कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है, तो ऑप्शन डी, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा आपके 53 का ऑप्शन डी। नेक्स्ट है आपका 54, निम्नलिखित द्रवों में कौन सा उष्मा का बहुत अच्छा चालक है आपके? पारा, पानी, ईथर या बेंजीन? कौन सा उष्मा का बहुत अच्छा चालक है? 54 तो ऊष्मा का जो आपके बहुत अच्छा चालक है वह है आपके पारा। पारा है आपका ऊष्मा का बहुत अच्छा चालक है, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए 54 का। नेक्स्ट है आपका 55, और आप सभी टोटल मार्क्स जरूर शेयर करें, कितने क्वेश्चंस आपने सही किए हैं, 60 क्वेश्चंस में कितने क्वेश्चंस आपने सही किए हैं, जितने भी आपको कंफर्म याद हो आपको अच्छे से, ठीक है, और आपने सही से ईमानदारी के साथ आंसर किया है तो ज़रूर बताएं लास्ट में आपको कमेंट में कितने क्वेश्चंस आपने सही किए हैं और क्लास आपको कैसी लगी, ठीक है। 55, निम्न धातुओं में से कौन सामान्य ताप पर द्रव्य है आपका? सीसा, पारा, निकल या टिन, कौन सा है? तो सामान्य ताप पर जो आपका द्रव्य है निम्न में से वह आपका पारा है, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, 55 का ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन ही पारे से संबंधित है। पारे का साधारणतया साधारणतया जो आपका तापमापी यंत्रों में उपयोग किया जाता है, क्योंकि इसकी विशेषता है, क्या है इसकी विशेषता पारे की? उच्च घनत्व, उच्च द्रवता या उच्च संचालन शक्ति या उच्च विशिष्ट ऊष्मा, क्या है? उच्च संचालन शक्ति, इसकी विशेषता जो है आपकी उच्च संचालन शक्ति, इसीलिए पारे का साधारणतः तापमापी यंत्रों में उपयोग किया जाता है। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका 57, तब कोई प्रतिक्रिया नहीं होती है जब भाप गुजरती है ऊपर से, किसके ऊपर से? एल्युमिनियम के या तांबे के या कार्बन के या लोहे के, किसके ऊपर से जब भाप गुजरती है तब कोई प्रतिक्रिया नहीं होती है। क्या हो जाएगा राइट आंसर? आप सभी बिल्कुल आंसर करते रहिए, सभी के आंसर देखे जा रहे हैं, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप सभी को लेके आना है क्लासेस के लिए कि science की क्लास चल रही है, ठीक है। आपको जो भी फ्रेंड्स हो, जो भी रिलेटिव हो, सभी को आप ज़रूर बताएं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ, अच्छे क्वेश्चंस के साथ क्लास होती है हमारी 60 क्वेश्चंस की, ठीक है। तो फिर क्योंकि अब ज़्यादा आपके पास समय नहीं है, सिर्फ आपको प्रैक्टिस कराने की ज़रूरत है। और अगर इन्हीं क्वेश्चंस को आप एक दो बार देख लेंगे तो आपके अच्छे से क्वेश्चंस ये तैयार हो जाएंगे। और 57 का आप ऑप्शन ए कर देंगे, ठीक है। एल्युमिनियम जब भाप गुजरती है ऊपर से तो एल्युमिनियम के, तब कोई प्रतिक्रिया नहीं होती है, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा 57 का। और लास्ट की ओर चल रहे हैं हम केमिस्ट्री के भी। लोहा जिससे प्राप्त किया जाता है वह है, क्या है आपके जिससे लोहा प्राप्त किया जाता है? 58, बिल्कुल इसका भी आंसर करने के लिए आपको ज़्यादा समय लेने की ज़रूरत नहीं है। हेमेटाइट, हेमेटाइट, ठीक है, लोहा जिससे प्राप्त किया जाता है वह है आपके हेमेटाइट है, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा 58 का। नेक्स्ट है 59, निम्न में से किस पदार्थ की विद्युत चालकता सर्वाधिक है? हीरा, चांदी, ग्रेफाइट या लकड़ी, किसकी आपके विद्युत चालकता सर्वाधिक?
बिल्कुल चांदी, ठीक है, चांदी की है आपके विद्युत चालकता सर्वाधिक, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। और 60 क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है आपका केमिस्ट्री का, इसके बाद हम करेंगे बायो से क्वेश्चन, ठीक है। एल्युमिनियम बनाने के लिए कौन से मुख्य खनिज का प्रयोग होता है? हेमेटाइट, लिग्नाइट, बॉक्साइट, मैग्नेटाइट, किसका प्रयोग होता है आपके एल्युमिनियम बनाने के लिए? अच्छा क्वेश्चन है और आप सभी जरूर सही करेंगे इसको, ठीक है। देखिए 60 का जो आपके राइट आंसर होगा ऑप्शन सी हो जाएगा, बॉक्साइट। बॉक्साइट आपका राइट आंसर हो जाएगा 60 का ऑप्शन सी, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 41 और अब हम बायो की ओर चलते हैं, ठीक है। 41 निम्न में से कौन सा स्तनपायी है? शार्क, स्क्विड, ऑक्टोपस, वेल। तो कौन सा स्तनपायी है आपके? सभी लोग आंसर कर लीजिए, थोड़ा सा इसके लिए आपको समय दे दिया जाता है। क्या हो जाएगा आपके 41 का? बिल्कुल बहुत समय दे दिया गया आप सभी को। 41 का जो आपके राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। वेल जो है आपका स्तनपायी है निम्न में से, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है आपका 42, निम्नलिखित में से कौन अंडे देता है और सीधे बच्चे नहीं देता है? एकिडना, कंगारू, सेही या वेल। क्या हो जाएगा इसका आंसर 42 का? अंडे देता है और सीधे बच्चे नहीं देता है, ठीक है। कौन हो जाएगा आपका? फर्स्ट है, फर्स्ट है बिल्कुल एकिडना, ठीक है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा 42 का। नेक्स्ट है आपका 43। थोड़ा सा आप सभी के लिए ज़्यादा समय नहीं दिया जाता क्योंकि आप सभी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस की प्रिपरेशन कराना है, ठीक है, जिससे कि आप सभी को ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस देख सके कि किस तरह के क्वेश्चंस आपके क्रिएट हो सकते हैं, ठीक है। इसलिए ज़्यादा आप सभी के कमेंट में ध्यान नहीं दिया जा रहा है। और आज की क्लास हमारी लाइव नहीं है, प्रीमियर क्लास है, ठीक है, जिसमें हम आप सभी के कमेंट देख सकते हैं पर आप सभी का नाम नहीं ले सकते हैं, तो इसके लिए आज सभी से सॉरी। आज के लिए नेक्स्ट क्लास हम लाइव करेंगे, ठीक है। उड़ने वाला स्तनपायी है, कौन सा है आपका उड़ने वाला, उड़ने वाला स्तनपायी? जो इसमें से आपकी ऑप्शन है उड़ने वाला जो स्तनपायी है वह आपका ऑप्शन डी है, ठीक है, चमगादड़। चमगादड़ जो है आपका उड़ने वाला स्तनपायी है, ठीक है, 43 का डी। नेक्स्ट है आपका 44, निम्नलिखित उड़ने वाले जीवों में से कौन सा पक्षी वर्ग में नहीं आता? चमगादड़, कौवा, चील या तोता। कौन सा नहीं आता आपके, कौन सा पक्षी वर्ग में? 44, बिल्कुल बहुत अच्छे आप सभी राइट आंसर कर रहे हैं। 44 का ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, 44 का ऑप्शन ए। नेक्स्ट है आपका 45, डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं मत्स्य में, उभयचर में, सरीसृप में या स्तनी में। किसमें आपके डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं? 45, डॉल्फिन जो होते हैं आपके स्तनी में वर्गीकृत किए जाते हैं, तो ऑप्शन डी आप राइट आंसर कर देंगे, बिल्कुल ऑप्शन डी। जिन्होंने ऑप्शन डी किया है, बहुत से लोगों ने किया है, राइट है आप सभी का, ठीक है, ऑप्शन डी 45 का। नेक्स्ट है आपका 46, निम्नलिखित में से सील, सील किस जाति का है आपके? मछली, पक्षी, सरीसृप या स्तनपायी, किस जाति का आपके? तो सील जो है आपका किस जाति का है? अच्छा क्वेश्चन है, स्तनपायी, स्तनपायी जाति का है, ठीक है, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा 46 का ऑप्शन डी। नेक्स्ट है आपका 47, क्या हो जाएगा 47 का? निम्न में से कौन सा गुण मनुष्य को अन्य सभी वानर गुणों से पृथक करता है? कौन सा गुण? सभी लोग आंसर करें, लाइव चैट में आंसर करना है आप सभी को। और लास्ट में भी अगर आप देखते हैं ऑफलाइन तो आप सभी ऑफलाइन भी कमेंट में आंसर कर सकते हैं, ठीक है। 47 का जो आपके राइट आंसर होगा ऑप्शन ए हो जाएगा, जानने की इच्छा प्रकट करना, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा 47 का। नेक्स्ट है 48, निम्न में से कौन सा एक कपि नहीं है? गिवन, गोरिल्ला या लंगूर या ओरंग उटान, कौन सा एक कपि नहीं है? 48 कौन सा एक कपि नहीं है निम्न में से? ऑप्शन सी आपने किया होगा जरूर, ऑप्शन सी अगर आपने किया है तो आप सभी का राइट है, ठीक है, ऑप्शन सी वालों का राइट है। नेक्स्ट है आपका 49 ऑक्टोपस। ऑक्टोपस क्या है? एक संधिपाद है या सोलचर्मी है या हेमिकॉर्डा है, हेमिकॉर्डा या मृद कवची मोलस्क है? क्या है ऑक्टोपस? ऑक्टोपस सॉरी ऑक्टोपस जो है आपका एक मृद कवची मोलस्क है, ठीक है। तो ऑप्शन डी आप राइट आंसर करेंगे, अगर आपने किया है तो आप सभी का सही है, ठीक है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है आपका 50, सबसे बड़ा अकशेरुकी है, कौन सा है आपका सबसे बड़ा अकशेरुकी? ऑक्टोपस, स्क्विड या कोरल या जेलीफिश, कौन सा है आपका सबसे बड़ा अकशेरुकी? बिल्कुल आप सभी ने अगर बी किया है, ऑप्शन बी किया है तो राइट है, ठीक है, स्क्विड, ऑप्शन बी वालों का राइट है आप सभी का, बहुत अच्छे। 51 टिक और माइट, टिक और माइट वास्तव में होते हैं, क्या होते हैं? मकड़ीवंशी या क्रस्टेशियाई या कीट या बहुपाद, क्या होते हैं टिक और माइट? तो टिक और जो माइट होते हैं वो वास्तव में एक मकड़ी वंशी होते हैं, ठीक है, मकड़ी वंशी होते हैं। तो ऑप्शन ए आप राइट आंसर कर देंगे इसका 51 का। नेक्स्ट है आपका 52, थोड़ा सा स्पीड के साथ चल रहे हैं जिससे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस आपके हम करा सकें परीक्षा से आपके पहले, ठीक है, एग्जाम से पहले आपके ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस करा सकें, ठीक है। इसलिए आप सभी का साथ देना है हमारा कि आप सभी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और हम आपकी सहायता करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस करा के, ठीक है। जुगनू होता है, क्या होता है जुगनू? एक जुगनू जो होता है ए, एक आपका जुगनू होता है आपका एक कीट है, ठीक है, जुगनू एक कीट है, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, जुगनू एक कीट है। नेक्स्ट है आपका 53, निम्न में से कौन सा कीट नहीं है, आपको ये बताना है, कौन सा कीट नहीं है, खटमल, मकड़ी, घरेलू मक्खी या मच्छर, कौन सा आपका कीट नहीं है? तो कौन सा आपका कीट नहीं है जो ये बताना है आपका, ठीक है, मकड़ी, मकड़ी जो है आपका कीट नहीं है, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब बताइए कि मकड़ी कीट से भिन्न होती है क्योंकि मकड़ी में क्या पाया जाता है, कीट से क्यों भिन्न होती है? छः टांगे, आठ टांगे या दस टांगे या बारह टांगे, कितनी टांगे पाई जाती हैं जिसकी वजह से ये कीट से भिन्न होती है, ठीक है। तो 54, 54 का जो आपके आठ टांगे इसमें पाई जाती है मकड़ी में, इसीलिए यह कीट से भिन्न होती है, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। फिर से आपके लिए क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन कीट है आपका, तितली, तिलचट्टा, मच्छर या सभी? बिल्कुल आप सभी इसका आंसर जरूर करेंगे और सही भी करेंगे। इसका जो आपके राइट आंसर होगा, तितली भी आपका कीट है, तिलचट्टा भी आपका कीट है और मच्छर भी आपका कीट है, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन डी 55 का ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका 56, निम्नलिखित में से किस ग्रुप के जंतु प्रायः रात्रिचर नॉक्टर्नल होते हैं? किस ग्रुप के, किस ग्रुप के होते हैं रात्रिचर? ऑप्शन बी, कॉस आप इसका आंसर गलत नहीं करेंगे, ऑप्शन बी, ठीक है, रात्रि के, प्राय रात्रिचर पूछा था, ठीक है, तो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा 56 का। और अब हम लास्ट की ओर चल रहे हैं, 57 पे पहुंच चुके हैं और 60 क्वेश्चंस करेंगे। तो निम्नलिखित में से कौन से प्राणी अपनी आंत्र में जल का संग्रह कर लेते हैं? मोलाक, ऊंट, जेबरा या यूरोमेस्टिक्स? बिल्कुल इसका भी आप सभी आंसर आसानी से कर देंगे, ऊंट है, ठीक है, जो अपनी आंत में जल का संग्रह कर लेता है और काफ़ी समय तक आपके पानी का सेवन नहीं करता है, ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा 57 का। नेक्स्ट है 58, सर्पों की विषग्रंथियां किसकी समांग है? मछलियों के विद्युत अंग, रे, मछलियों के दंश, स्तनियों की वंशा ग्रंथियां या कशेरुकी प्राणियों की लार ग्रंथियां। तो सर्पों की जो विष ग्रंथियां किसकी समांग हैं, इसका जो आपके राइट आंसर की अगर हम बात करें तो कशेरुकी प्राणियों की लार ग्रंथियां के, ठीक है, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा 58 का ऑप्शन डी। और दो क्वेश्चन, टू क्वेश्चंस आपके पास और हैं, इसका भी आप सभी जल्दी से आंसर कर दीजिए और फिर थोड़ी सी हम बातें करेंगे और फिर क्लास को एंड करेंगे, ठीक है। चट्टान पर उगने वाले पादप कहलाते हैं, 59 क्या कहलाते हैं? चट्टान पर उगने वाले पादप।
अधिपादपीय या तवणोद्भिद या मरुद्भिद या शैलोद्भिद। चट्टान पर उगने वाले जो आपके पादप हैं वह कहलाते हैं आपके शैलोद्भिद। तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी 59 का ऑप्शन डी हो जाएगा। और 60 का भी आप सभी आंसर कर दीजिए और फिर आप सभी को क्या करना है वो हम बताएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा एक कीटाहारी पादप है आपके? पैशन फ्लावर पादप, घटपर्णी, रात की रानी या फ्लैग ऑफ द फॉरेस्ट। कौन सा एक कीटाहारी पादप है? ठीक है, देखिए 60 का भी आप सभी ने बिल्कुल राइट आंसर किया है, घटपर्णी। घटपर्णी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। ठीक है, घटपर्णी। तो ये हो चुके हैं हमारे 60 क्वेश्चंस आज भी हमने किए और पार्ट थर्ड हमने कंप्लीट कर लिया है। इसी तरह से डेली आपको तीनों पार्ट कंप्लीट किया जा रहा है, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायो। ठीक है, अगर आपको जानकारी सही लगी हो, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगे हों तो वीडियो को लाइक करना है और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर पाया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए करे लाइव क्लास का या शेड्यूल हमारा जानकारी मिल जाए करे। ठीक है, तो सिर्फ अब आपको क्या करना है कि शेयर करना है वीडियो को, वीडियो को शेयर करना है अगर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगे हों और कुछ नहीं करना है। ठीक है, तो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट क्लास में। Thank you.